आप ऐसे किसी ना किसी इंसान को जरूर जानते होंगे जो हमेशा कंप्लेंड करता रहता है कि किस तरह पहले सब कुछ सस्ता हुआ करता था और अब गौर्वर्मेंट के वज़ा से सब कुछ महंगा हो गया है और उसकी ये कंप्लेंड घंटो चलती होगी ऐसा भी नहीं है कि सब्सक्राइशन नाम का कॉंसेप्ट मौजूद नहीं है या उन्हें इसके बारे में पता नहीं है जो लोग मेंटल स्ट्रॉंग नहीं होते हैं वह उन चीजों पर फोकस करते हैं जिनने वह कंट्रोल नहीं कर सकते हैं दूसरी तरफ जो लोग मेंटल स्ट्रॉंग होते हैं वो सोचते हैं कि बले ही ये complaint सही है लेकिन complaint करने से मुझे क्या फाइदा मैं उन चीजों पर focus करूँगा जिने मैं control कर सकता हूँ अगर एक mentally strong person का कोई business है तो क्या वो इस बात पर focus करता है कि आज को लोग अच्छे products पसंद नहीं करते, सरकार के regulations कितने strict है नहीं, वो तो अपने products पर focus करता है और खुझ से ऐसा वाल करता है कि मैं किस तरह अपना product improve कर सकता हूँ जिससे customers मेरे product के बिना ना रह पाएं क्या आपको पता है कि इस question के साथ कितने responsibility, कितना hard work और कितना dedication भी आता है बट हमारा shortcut ढूणने वाला mind हमेशा वो रास्ते तलाश करता है जहां मेहनत ना करनी पड़े इसलिए ज्यादातर लोग उन चीजों पर focus करते हैं जो वो control नहीं कर सकते आपने कितनी बार लोगों को ये कहते सुना है कि मेरी शादी से पहले का time बहुत अच्छा था, मेरी पुराने job बहुत अच्छी थी मेरे डैड अगर जिंदा होते तो हालात कुछ अच्छे होते काश वो time फिर आ जाए जो लोग mentally strong नहीं होते हैं वो past में ही जीते हैं जो time जा चुका है वो उस पर अफसोस करने में time waste करते हैं दुसरी तरफ जो लोग mentally strong होते हैं वो past के बारे में सोच सोच कर अपना time waste नहीं करते वो लोग present पर focus करते हैं और future के planning करते हैं उनके लिए past स्रिफ एक lesson होता है उनने पता होता है कि past स्रिफ एक memory है और उस पर अफसोस करने से कोई फायदा नहीं और अफसोस करने से ना तो वो time और ना ही वो लोग फिर से वापस आ सकते हैं एक ऐसा इंसान जो mentally strong नहीं है उसके सामने से एक शांदार कार गुजर जाए तो वो कहता है ये कारता ओनर ने दो नंबर के पैसो से ली होगी अमीर लोग तो गरीबों का खून चूस करी पैसा बनाते हैं और सिर्फ पैसो की ही बात नहीं है जो लोग mentally strong नहीं होते हैं उनकी सोच mostly हर बात में negative होती है अगर कोई cricket अच्छा खेलता है तो उसके बारे में कहेंगे वो तो बस कमजोर टीम के सामने अच्छा खेलता है मैं कहता हूँ वो आपसे ज्यादा practice करता है उसकी technique कितनी अच्छी है और अगर gym में कोई अच्छे shape में दिख गया तो कहेंगे कि उसने पताने कितने steroid से ऐसी body बनाई होगी और अगर किसी के पास अच्छी बाइक देख लेते हैं तो कहते है यह तो अमीर बाप की बिगड़ी हुई वलाद है कमान यार जरूरी नहीं है कि अमीर बापों की वलादे बिगड़ी हुई ही हो दूसरी तरफ एक mentally strong person एक शांदार कार को देख कर उसके ओनर से जलता नहीं है वो उस कार की तारीफ करता है वो कहता है कि एक दिन में भी ऐसी ही कार खरीदूंगा मुझे पैसा कामाना नहीं आता है तो मैं सीखूंगा मैं बुक्स पढ़ना स्टार्ट करूंगा में आप एक लाख सब्सक्राइबर्स बना लोगे उसके लिए आप एक action plan बनाते हो और वीडियोस बनाना शुरू करते हो एक साल गुजरने के बाद आपको सिर्फ सो लोग सब्सक्राइब करते हैं और हूँ भी mostly आपके friends और relatives जिनको आपने force किया था सब्सक्राइब करने के लिए फिर भी आप same action plan पर काम करते रहते हो same boring videos बनाते रहते हो इस उम्मीद पर कि शायद अब अगले साल आपको एक लाख सब्सक्राइबर्स मिल जाएंगे and finally आप YouTube से तोबा कर लेते हो और सोच लेते हो कि यह आपके बस की बात नहीं है और अब आप एक नया goal set कर लेते हो कि अब आप एक ठीक ठाक सी जॉब कर लोगे एक अच्छी जॉब भी नहीं एक ठीक ठाक सी जॉब एक mentally strong person यहां क्या करता वो अपना goal change करने की जगा अपना action plan change करता वो यह सवाल करता कि मेरे videos लोग क्यों नहीं देख रहे ओके मेरे videos boring है second question मैं अपने videos improve करने के लिए क्या कर सकता हूं ठीक है तो अब मुझे इस तरह के videos नहीं बनाने अब मैं दूसरी तरह के videos बनाऊंगा वो वही same boring videos बनाने की mistakes बार बार नहीं करता इंस्टीड वो अपने failure से सीख कर एक नए तरह के content के साथ videos बनाता तिंग नमबर 8 mentally strong लोग एक ही mistake बार बार नहीं दोराते और अब मेरा favorite point आजकल हो यह रहा है कि average employees खुद की salary compare कर रहे हैं highly skilled and experienced executives से उन्हें लगता है कि company उनका हक मार रही है जितनी salary उन्हें मिल रही है वो उससे कई ज्यादा के हकदार है कईों को लगता है कि उनका boss उनके खुन पसीरने के कमाई पर रैश कर रहा है इन्हें लगता है कि इनकी जो problems हैं बस वही दुनिया की सबसे बड़ी problems है कि अगर वो idea share करेंगे तो कोई और successful हो जाएगा ये सारी निशानिया भी mentally weak लोगों की है mentally strong लोग जो होते हैं वो self aware होते हैं अपनी value जानते हैं वो उनके साथ होने वाली हर बात की जिम्मदारी लेते हैं उनकी salary कम है तो वो मानते हैं कि उनकी skills भी कम है और वो अपनी skills improve करने पर focus करते हैं उनकी life में जो भी problems हैं वो मानते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ उनकी ही responsibility है और किसी की नहीं है उनकी life में जो भी हो रहा है ये उनके ही decisions से हो रहा है ऐसे attitude वाले लोग दुनिया में किसी से नहीं डरते thing number 12 mentally strong लोगों को ये डर नहीं होता है कि दुनिया उनसे कुछ छीन लेगी तो ये थे Amy Morin के book 13 things mentally strong people don't do के 13 ideas में से 5 ऐसे ideas जो मुझे ज्यादा अच्छे लगे मैं ये कहूंगा कि आपको ये book ज़रूर पढ़नी चाहिए it's a very good book description में दिये हुए link से जाकर आप ये book खरीच सकते हो वीडियो पसंद आया हो तो share करिए इसे दूसरों के साथ क्योंकि mentally strong लोग ideas share करने से डरते नहीं है और ये वीडियो दूसरों के साथ share करने का एक और reason भी है American Educationist Edgar Deck का concept The Learning Pyramid के मताबिक जब हमें किसी वीडियो से knowledge मिलता है तो हम उसे सिर्फ 20% याद रख पाते हैं बट अगर हम उस knowledge को अपने life में apply करते हैं और दूसरों को भी सिखाते हैं तो ये हमें 90% याद रहता है वीडियो पसंद आया हो तो like जरूर करिए सब्सक्राइब करिए ऐसी ही और वीडियो के लिए अगर आप ये वीडियो मुबाइल पर देख रहे हो तो सब्सक्राइब पर क्लिक करने के बाद बेल के आइकॉन पर क्लिक करिए इससे मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और अगर आप ये वीडियो पीसी पर देख रहे हो तो सब्सक्राइब पर क्लिक करने के बाद बेल के आइकॉन पर क्लिक करिए उसके बाद सेंड मी ओल नोटिफिकेशन फॉर दिस चैनल चेक बॉक्स को चेक करके सेव पर क्लिक करिए अभी के लिए इतना ही धन्यवाद